हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करें MRPL, मतलब कि MRPL का स्टॉक आज 39 के आसपास आपको मिल रहा है। एक टाइम पे स्टॉक 300 प्लस के आसपास हुआ करता था। किस टाइम वो 300 का था, आज इतने रेट कम रेट पे आपको क्यों मिल रहा है, क्या उसका एनालिसिस है, फंडामेंटल एनालिसिस है, कितने शेयर होल्डिंग प्रमोटर के पास है, कितने एफआईएस के पास है और कितने पब्लिक के पास में है, सब कुछ आपको मैं बताऊंगा। आज वो कितने परसेंट गेन हुआ, पाँच साल पहले कितना था, सब कुछ आपको यहाँ पे इस वीडियो में बताऊंगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हो कि MRPL, इसका फुल फॉर्म है Mangalore refinery and petrochemical limited, fully paid ordinary shares, मतलब कि ये क्रूड ऑयल वगैरह का इसका बिजनेस है MRPL का। अगर आप रेट की बात करें तो आज आपको 41.60 पे मिलेगा। मैं ड्रैग करता हूँ। अगर आप बात करें तो 41 का इसका प्राइस अभी करंट में, आज ये गेन हुआ था 2.72। तो एक आज ही करंट का प्राइस बता रहा हूँ कि इकतालीस रुपये साठ पैसे में आप अगर बाय करोगे आपको इसके अराउंड मिलेगा। बट अगर आप इसकी कैलकुलेशन करोगे पाँच साल पहले कितना प्राइस था इसका, तो मैक्सिमम दिखाता हूँ। देखो मैक्सिमम कितना इसमें, मैक्सिमम यहाँ पे टच करा इसने और 150 के आसपास, जो आज आपको 41 के आसपास मिला हुआ है। तो मैक्सिमम मैक्सिमम इसका प्राइस ओनली वन एक सौ पचास रुपये के आसपास गया है आज तक का। बट अभी करंट में चल रहा है चालीस इकतालीस, चालीस या इकतालीस रुपये के आसपास। अब मैं दिखाता हूँ पाँच साल पहले इसका कितना प्राइस था। देखो पाँच साल पहले ही ना यहाँ पे टच कर रहा था, मतलब कि 150, मतलब पाँच साल पहले और मैक्सिमम दोनों का मिला के इसका प्राइस एक सौ पचास रुपये आज तक सबसे हाईएस्ट गया है, जो आज करंट चला 41 के रुपीज़ में। अब मैं दिखाता हूँ उसका कितना मार्केट कैपिटल है, टोटल 52 वीक हाई कितना गया, 52 वीक लो कितना हुआ, और इसका जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है कितने प्रमोटर के पास है, कितने पब्लिक के पास है। अब इसकी बात करें, देखो आप यहाँ पे चेक करें कि Mangalore refinery and petrochemical limited, about में आप इसके में जाओगे, मैं ड्रैग करता हूँ यहाँ पे, देखो Mangalore refinery and petrochemicals is engaged by the business of refilling of crude oil, मतलब कि क्रूड ऑयल का इसका बिजनेस है ये MRPL का। अब इसकी मार्केट कैपिटल कितनी, 7098 करोड़, मतलब कि सत्तर अट्ठानवे करोड़ रुपए इसकी मार्केट कैपिटल है। अभी करंट है चालीस रुपये पचास पैसे जो कल का रेट था, और हाईएस्ट गया 49, लोएस्ट हुआ बीस रुपये अस्सी पैसे। तो आप चेक कर सकते हैं कि बीस रुपये अस्सी पैसे ये 52 वीक में लो गया था और 52 वीक में ये 49 रुपये सबसे ऊपर गया था, जो आज इस करंट रेट है इसका 41 के आसपास। ये था इसके बारे में मार्केट कैपिटल कितनी है, Current Price कितना है, 52 वीक हाई कितना था, 52 वीक लो कितना था। अब मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाता हूँ कि किस किस के पास कितने शेयर्स हैं। देखो शेयर होल्डिंग पैटर्न में आपको ये मिलेगा। एक बात आप जानते भी होंगे कि अगर प्रमोटर के पास शेयर्स ज़्यादा हो तो वो कंपनी बहुत अच्छी मानी जाती है। तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि eighty eight point five eight, अट्ठासी मतलब एटी नाइन, नवासी परसेंट के आसपास इसके शेयर्स प्रमोटर के पास हैं। तो इलेवन परसेंट जो बचते हैं बाकी वो डिवाइड हो चुका है एफ I S के अंदर, डी I S के अंदर या फिर गवर्नमेंट या फिर पब्लिक के अंदर। अब बात करते हैं एफ I S के अंदर। एफ I S ने थोड़ी सी एंट्री ली हुई इसमें जीरो पॉइंट सिक्स वन, आधा परसेंट से थोड़ी सी ज़्यादा इसके शेयर्स आपको मिलेंगे एफ I S के पास में। अगर बात करें अब डी I S की तो टू पॉइंट सिक्स एट परसेंट, मतलब कि two point six eight percent इसके शेयर्स डी I S domestic के पास हैं और गवर्नमेंट किसी कोई पार्टनरशिप नहीं इस शेयर्स के अंदर, जीरो जीरो है। आप यहाँ पे चेक कर रहे हैं। तो इसके जो बाकी बचते हैं eight point one two stock percent stock वो है पब्लिक के पास में, मतलब कि पब्लिक इसके थोड़ी सी भी इसके साइड नहीं है, मोस्टली स्टॉक इसके प्रमोटर के पास है, एफ I S के पास थोड़ी सी एंट्री है और बाकी स्टॉक है जो पब्लिक के पास है। इसका गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं स्टॉक के अंदर। ये थी प्रमोटर के पास की eighty eight point five eight, F I S के पास इतने और पब्लिक के पास में इतने। ये थोड़ा सा बेसिक नॉलेज थी एम, MRPL के बारे में। अगर आप इसके बारे में ज़्यादा चाहते हैं कि पूरी डीप नॉलेज दें, मतलब फंडामेंटल एनालिसिस, टेक्निकल एनालिसिस, तो आप कमेंट कर सकते हैं किस प्रकार की नॉलेज चाहते हैं MRPL के अंदर। मैं आगे आने, आने वाले टाइम में हर स्टॉक का पूरा डिस्कशन दूंगा, जिस तरह फंडामेंटल एनालिसिस के बारे में टेक्निकली पूरा प्राइस एक्शन व सब कुछ। ये थी थोड़ी सी नॉलेज MRPL की। Thank you so much.